मैंने लगभग 2 साल पुराने डेट चैनल को एक्टिव कर दिया लगभग 700 सब्सक्राइबर मेरे चैनल पर थे लेकिन व्यूज 20 से 30 ही आते थे मैक्सिमम 50 आते थे लेकिन मैंने पता लगाया कि मेरे वीडियो पर इतने कम व्यूज क्यों आते हैं अखिरकार वीडियो पर इतने कम व्यूज क्यों आते हैं और ज्यादा व्यूज कैसे ला सकते हैं तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं नमबर एक तो दोस्तों चैनल बनाते समय आपको यह बात जरूर ध्यान रखना चाहिए कि आप उस चैनल पर किस टापिक्स का वीडियो अफ्लोड करना चाहते हैं होता ऐसा है जैसे कि आप ब्लॉग का वीडियो बनाते हैं तो आप उस कैटेगरी में सिर्फ ब्लॉग का ही वीडियो अफ्लोड करें ऐसा नहीं कि आप किसी दिन वीडियो सूट नहीं कर पाए और उस चैनल पर किसी और केटेगरी का वीडियो अपलोड करते हैं यूचा करने से आपके सब्सक्राइबर को अच्छा नहीं लगता कियोंकि आपके सब्सक्राइबर आपके ब्लॉग वीडियो को ज्यादा मसंद्こんते हैं कभी न करें नमबर टू अगर आप वीडियो एक ही केटेगरी का अफलोड करते हैं एकिन फिर भी आपके वीडियो पर व्यूज नहीं आ रहे हैं तो यह ट्रिक जरूर फालो करें आपको पता होगा कि हर एक आदमी को यूटूब के बारे में पता चल गया है यूटूब वीडियो पर अच्छा से अच्छा व्यूज आ सके नमबर तीन अगर आप इस रूल को फालो करेंगे तो आपके वीडियो पर अच्छे व्यूज आने लगेंगे तो दोस्तों अच्छे व्यूज लाने के लिए आपको अपने चैनल पर डेली वीडियो सूट करके अपलोड ऐसे आपके subscriber एक्टिव रहते हैं और आपके subscriber भी बढ़ते हुआ अगर आप एक video आज एक video 12 दिन बाद upload करेंगे तो ऐसे करने से आपके subscriber डिएक्टिव होने लगते हैं और आपके subscriber भी नहीं बढ़ते हैं दोस्तों ऐसा कभी न करें और डेली वीडियो को सूट करके अपलोड करते रहें तो दोस्तों अगर आप भी अपने चैनल पर लांग वीडियो अपलोड करते हैं आप उस चैनल पर सिर्फ लांग वीडियो ही अपलोड करें अगर आप सब्सक्राइबर बढ़ाने के चकर में उस चैनल पर सौर्ट वीडियो अपलोड कर रहे हैं तो ऐसी गलती कभी न करें क्योंकि ऐसा करने से आपके चैनल पर सब्सक्राइबर तो बढ़ जाएंगे लेकिन आपके जो लॉंग वीडियो हैं उस पर व्यूज बहुत कमाएंगे तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में तब के लिए धन्यों